दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वालू कि आपके से आपकी Redmi 10 स्मार्टफोन के अंधर LED नोटिफिकेशन इनेबल कर सकते हो यह काफी जबरदस लगता है देखने में और यह काफी इनेंस कर देता है आपके स्मार्टफोन के लुक को जब भी आपको कोई न चैनल को स्टार्ट कर लेते हैं अमारी यह बहतरीन सी वीडियो सो दोस्तों जैसे ही आप ओपन करते हो ऐसा कुछ इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाता है इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दो बार एगरी के उपर क्लिक करना है सो दोस्तों इस आपको कैसे सेटिंग्स मिल जाएगे सो दोस्तों यहाँ पर जाना है आपको और यहाँ पर एज इसको ओन करके यहाँ पर अलाव करके बैक चले जाना है दोस्तों यहाँ पर भी आपको सिंपली अलाव कर देना है और बैक चले जाना है सो दोस्तों यहाँ पर आपको अल्वेज ओन से दे देना है इसको इनेबल करके इसको इनेबल कर देना है यहाँ पर अलाव कर देना है तो दोस्तों इसके बाद आपको सिंपली नीचे चले जाना है और सेव के उपर क्लिक करके फ़र्श नंबर के ओप्शन पर क्लिक कर देना है तो दोस्तों फ़र्श नंबर के ओप्शन से उसक्सेस्पूली आ चुका है, तो दोस्तों इसके बाद आपको simply back चले जाना है और app settings के अंदर चले जाना है, app settings के अंदर जैसे ही जाते हूँ, यहाँ पर first number के option पर click करना है, तो दोस्तों आपको कब चाहिए, notification आती ही, तो दोस्तों यहाँ पर भी allow करके, यहाँ पर back button आपको click करके okay कर देना है, तो दोस्तों यहाँ पर आपको allow कर देना है, तो दोस्तों यहाँ पर यह पुछ रहे, आपको screen off चाहिए, on चाहिए, यहाँ पर हम simply third wall option क्लिक कर देंगे जो कि ये on off दोनों भी चाहिए तो दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है उसके बाद इसेव के option पर क्लिक करना है और first number के option पर क्लिक कर देना है दोस्तों यहाँ पर वे सी थोड़ी सी एड आएगी उसके बाद जो setting है वो successfully save हो जाएगी दोस्तों यहाँ पर आप simply देख सकते हो setting सेव successfully आ चुका है इसके बाद आपको simply back चले जाना है और lightning settings के अंदर चले जाना है तो दोस्तो यहाँ पर आपको simply enable कर देना है अगर आपको यहाँ पर आपको सेटिंग थोड़ी चेंज करने होगी तो वो भी आप simply कर सकते हो तो दोस्तो इसके बाद आपको सबसे पहले thickness बढ़ा लेनी है यहाँ पर मैं simply thickness बढ़ा लेता हूँ तो दोस्तो इसके बाद आपको क्या करना है यहां से नीचे चले जाएना है लाइटिंग प्लेस्मेंट में उसके उपर क्लिक करना है तो दोस्तो यहां पर अराउंड नौच अनली आ चुका है तो दोस्तो इसके बाद आपको simply age thickness आपको जितने बढ़ाने होगी उतने आप simply बढ़ा सकते हो तो दोस्तों यहाँ पर हमको simply कुछ भी नहीं करना है उसके बाद नीचे चले जाना है यहाँ पर हम simply देख सकते हो आपको कही सा बंध हो जाएगा सुध यहाँ पर आपको कंटिनियोंसली चाहिए तो वह भी कंटिनियोंसली भी रख सकते हों सो दोस्तो यहाँ से आम नीचे चले जाएंगे रेड से blue green yellow न अगर आपको आपको कॉनसा भी color पसना की तो सिम्पली और आप से रख सकते हो अगर आपको two colors रखने हो तो आप, प्री colors रखने हो रखने हो तो आप से रख सकते हो यहां पर देख सकते हो जो हमारे त्री और से वह NAVAL हो चुके सो दोस्तो यहाँ पर मैं rainbow style select कर लेता हूँ बहुत ही बढ़िया दिखता है दोस्तो यहाँ पर देख सकते हो आप rainbow style काफी बढ़िया दिखता है यहाँ पर देख सकते हो दोस्तो काफी अच्छा लगता है rainbow style देखने के लिए spectrum भी दिखा दू दोस्तो आपको मैं यहाँ पर द रेंबो स्टाइल क्लिक कर लेंगे यहाँ पर सिलेक कर लेते हैं तो दोस्तो रेंबो स्टाइल रेंबो स्टाइल सिलेक करने के बाद आपको सिंप्ली नीचे चले जाना है दोस्तो अगर आपको स्पीड बढ़ाने होगी तो आप सिंप्ली यहाँ पर स्पीड भी बढ़ा सकत लोगता है इसके बाद आपको सेव के ऊपर क्लिक करके फर्श नम्बर के आप्शन पर क्लिक करना है यहाँ पर थोड़ी से एड दिखाई जाएगी उसके बाद यह स्प्री में सेव हो जाएगा तो दोस्तों अगर आपको यह एप इंस्टॉल करनी होगी तो सबसे पहले आप आपको सिंप्ली सर्च कर लेना है अल्वेज ओन एज जैसे आप सर्च करते हो जैसा इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाता है जो फर्श नम्बर का आप आपको दिकरा है उसे आपको सिंप्ली इंस्टॉल कर लेना है और वो सारी प्रोसेस इसके अंदर आप सिंप्ली कर स सकते हों जो मैंने प्रोसेस आपको सीखाई है सो दोस्तों मिलते हैं अगले उडियों में तब तक के लिए बाई